दोस्तों, स्त्री जाति को समझना हम मर्द के लिए थोड़ा सा मुश्किल रहा है, क्योंकि औरतें या लड़कियां कभी भी अपने मन की बात अपने मुंह से नहीं कहती, लेकिन अपने व्यवहार से वो अपने मन की बातों को जाहिर करती है। और इन व्यवहारों को अगर कोई मर्द समझ गया तो उसे औरत से मनचाही चीज़ मिल जाती है, और जिस मर्द को औरत का व्यवहार समझ में नहीं आया उसे हमेशा पछताना पड़ता है। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप औरतों के व्यवहार को समझें। तो दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूँ ऐसे कुछ इशारों के बारे में जो अगर आपकी औरत या आपकी गर्लफ्रेंड आपको दे तो समझिए कि वो किसी न किसी कारण से आपसे नाराज़ है, यानी कि आपकी औरत आपसे असंतुष्ट है। तो देखिए, अगर आपको जानना है कि कौन सी है वो इशारे जो कि औरत आपको अपने व्यवहार से समझाना चाहती है, तो वीडियो पूरा देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहला इशारा है वो है उदास या नाराज़ रहना। दोस्तों, कभी-कभी आपकी औरत आपसे नाराज़ हो जाती है या बिना कोई वजह वो आपसे दूरी बना लेती है। आप सोचते हैं कि अभी इसको क्या हुआ, आधे घंटे पहले तो ठीक थी, अचानक से क्या हुआ। आपकी औरत आपसे बातें भी कम कर देती है। हाँ दोस्तों, अगर आपकी औरत या गर्लफ्रेंड आपसे बहुत बातें करती थी और अचानक आपसे बातें कर, करना कम कर देती है, आप जितना पूछोगे बस उसी चीज़ का जवाब देती है, तो समझिए आपकी औरत या आपकी गर्लफ्रेंड किसी न किसी वजह से आपसे नाराज़ है या आपसे असंतुष्ट है। दूसरा इशारा है बात बात पर गुस्सा करना। हाँ दोस्तों, अगर आपकी औरत आपसे बात बात पर गुस्सा करती हो या छोटी छोटी बात पर आपसे लड़ पड़ती है, आपकी छोटी सी गलती पर आप पर हद से ज़्यादा गुस्सा करती है या चिल्लाती है, तो इसका मतलब है कि औरत आपसे किसी न किसी कारण से असंतुष्ट है। तीसरा इशारा है आप पर ध्यान नहीं देना। दोस्तों, अगर आपकी औरत आपके बारे में अचानक से सोचना बंद कर दे, यानी कि अचानक से आपकी तरफ ध्यान देना बंद कर दे, जैसे आप कब घर आए, कब घर से बाहर गए, आपने खाया या नहीं खाया, आपके आने और जाने का कोई फ़र्क नहीं पड़ा, इसका मतलब साफ है कि आपकी औरत आपसे किसी वजह से असंतुष्ट है। दोस्तों, आपकी कोई बात या आपकी कोई हरकत जो आपकी औरत को पसंद नहीं आई हो, इस कारण से वो आपसे खुश नहीं है, यानी कि असंतुष्ट है, जिस कारण से आपकी औरत आपसे ऐसा व्यवहार कर रही है।